आप सभी जानते हैं कि पूजा पाठ के अनुभव अलग तरह से होते हैं, लेकिन जब कोई शक्ति आपके शरीर में आने का प्रयास कर रही है या वो आना चाहती है या कुछ समय में आने वाली है, तब आपको कुछ अलग ही तरह से संकेत मिलते हैं, ठीक है। वो पूजा से बिल्कुल अलग होते हैं, जो आप डेली रूटीन में पूजा करते हो उससे बहुत ज़्यादा अलग होते हैं। उसी की आज हम बात करने वाले हैं। जैसा कि आपको नाम से ही पता लगता है कि शरीर में शक्ति आना या फिर sawari aana, तो सीधी सी बात है कि इसके महत्वपूर्ण संकेत आपको अपने ही शरीर के अंदर मिलेंगे। आपके शरीर में अनुभव आएंगे, आपको कुछ लक्षण दिखाई देंगे। उन सब चीज़ों की आज हम बात करने वाले हैं। और कितना समय लग जाता है, जैसे कुछ शुरुआती अनुभव होते हैं, फिर वो आगे बढ़ते जाएंगे, फिर और ज़्यादा बढ़ते जाएंगे, कितना समय लग जाता है और कैसे कैसे अनुभव आगे बढ़ते हैं, यह सब आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आप सभी का स्वागत करता हूँ। मैं मानता हूं कि आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक जानकारी इसलिए है क्योंकि आप लोग जब पूजा पाठ करते हो तो जैसे जैसे आप पूजा करोगे वैसे वैसे आपके शरीर में मंत्र ऊर्जा खपने लगती है, यानी खपत करने लगती है, ठीक है। या फिर आप नाम जप करते हो पूजा के समय पे, या मंत्र जप करते हो, ध्यान करते हो, तो जब आपकी पूजा पाठ उस शक्ति तक पहुंचती है जिसकी आप पूजा पाठ कर रहे हो, तब आप लोगों को सबसे पहले पूजा के दीपक से ही संकेत मिलना शुरू हो जाते हैं। वह पूजा का दीपक जो आप जिस भी शक्ति के नाम से जला रहे हो, वही दीपक आपको एनर्जी देना शुरू कर देता है। शुरुआत में आपके मन में जो विचार होते हैं, नेगेटिव विचार होते हैं, तो नेगेटिविटी आपके शरीर की दूर होती है। वो कैसे होगी? पूजा के समय पर आपको विचार तो बहुत आएंगे, लेकिन आपकी आंखों से आंसू आएंगे, यानी कि नाक से गर्म हवाएं बहने लगेंगी, कानों से हवाएं बहेंगी, मुख से उबासियां निकलेंगी, लेकिन यह सब कुछ होगा, लेकिन विचार नेगेटिव ही होंगे। बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव विचार आना शुरू हो जाते हैं कुछ साधकों को पूजा के समय पर। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब भी कोई शक्ति आपके शरीर में प्रवेश करती है, वह शरीर की नेगेटिविटी को दूर करती है, नेगेटिव ऊर्जा को दूर करती है। तो इस तरह के संकेत आपको मिलते हैं। लेकिन फिर इसके बाद पॉजिटिव शक्ति, यानी कि जिस शक्ति की आप पूजा कर रहे हैं, जब वो आपके शरीर में प्रवेश करना शुरू करती है, उस स्थिति में भी आपकी आंखों से आंसू आना शुरू हो जाते हैं, आपके मुख से उबासियां निकलना शुरू हो जाती हैं। लेकिन उसका एक अलग रास्ता ये है कि जब कोई पॉजिटिव शक्ति आएगी तब आपके विचार पॉजिटिव होंगे, यानी जब नेगेटिविटी बाहर निकलती है तब तो नेगेटिव विचार रहेंगे, ठीक है। लेकिन जब पॉजिटिव शक्ति शरीर में प्रवेश करती है, उस स्थिति में आप लोगों के अनुभव तो सेम ही होंगे, आंखों से आंसू भी आएंगे, मुख से उबासियां भी आएंगी, लेकिन उस तिथि में आपका मन शांत होता चला जाएगा, आपका पूजा में मन लगना शुरू हो जाएगा, पूजा में आपको सुगंध का एहसास होना शुरू हो जाएगा, अपने आसपास आपको शक्तियों के होने के अनुभव आने शुरू हो जाएंगे, आपके शरीर पर गहरा आलस आना शुरू हो जाता है। ठीक है, तो इस तरह से हर चीज आपके साथ पॉजिटिव होना शुरू हो जाएगी जब भी कोई पॉजिटिव शक्ति आपके शरीर में प्रवेश करने का प्रयास करती है, यानी कोई शक्ति आपके शरीर में आना चाहती है, तो आपके पूजा के दीपक में फूल बनना भी शुरू हो जाता है। बिल्कुल, पूजा के दीपक में फूल बनता हुआ आप लोगों को नजर आना शुरू हो जाएगा। वह दीपक में फूल कभी तो हर रोज बनेगा, तो कभी हफ्ते में एक बार, दो बार या फिर पूरा महीना भी बनता चला जाएगा। यानी कि पूजा के दीपक में फूल का बनना और पूजा की दीपक की लौ का ऊपर की तरफ उठ जाना, यह आपको दर्शाता है कि शक्तियां पूजा घर में तो आना अब शुरू हो चुकी है। फिर उसके बाद ये सब कुछ होता है, जैसे आंखों से आंसू आना, मुख से बासियां निकलना, ठीक है, शरीर पे आलस आना। बिल्कुल आपके शरीर पर इस तरह से आलस आएगा कि आपके कंधे भारी हो जाना, आपका सर भारी हो जाना। तो यह पूरी शक्तियां आने के ही संकेत होते हैं कि कोई शक्ति है जो आपके शरीर में प्रवेश करने का प्रयास कर रही है। आपको ऐसा लगेगा कि जैसे आपकी पीठ पर बहुत ज़्यादा भार आ चुका है, इसकी वजह से आपकी पीठ में दर्द भी बन सकता है। बहुत बार ऐसा हुआ कि पीठ पे अचानक ही भार आना शुरू हो जाएगा और फिर पीठ में दर्द भी हो सकता है। आपके पेट पर खिंचाव पड़ना शुरू हो जाता है, खींच पर पेट पर खिंचाव पड़ेगा और आपकी जीवा यानी आपकी जीभ पर बहुत ही ज़्यादा झंझनाहट होना शुरू हो जाती है। फिर उसके बाद शक्तियां आपके हाथों में झंझनाहट देना शुरू करती हैं, यानी कि आपके हाथों में बहुत ही तेज गति से झंझनाहट पैदा हो जाएगी। पूजा करते समय आपके हाथों में और पाँवों में झंझनाहट होने लगेगी, आपको गर्मी का एहसास होगा। ये बात है कि कभी आपको पूजा में ठंडक का एहसास होगा, कभी आपका पूरा शरीर ठंडा हो जाएगा तो कभी गर्म हो जाएगा। ये दोनों तरह से आपके शरीर में होने लगता है जब कोई शक्ति आपके शरीर में प्रवेश करना चाहती है। तो अगर इस तरह का संकेत आपको मिलता है तो आप मान सकते हैं कि शक्ति आपके शरीर में प्रवेश करना चाह रही है। इसके बाद आता है आपके सपने। जी बिल्कुल, आपके सपने में भी वो शक्तियां दर्शन देना शुरू कर देती हैं जो आपके शरीर पर आना चाहती है। जो भी शक्ति आपके शरीर पर आना चाहती है उसी शक्ति के आपको मंदिर दिखाई देते हैं, आपको शक्ति की तस्वीर दिखाई देती है, उस शक्ति का भोग दिखाई देता है, उस शक्ति की पूजा करते हुए ही आप खुद दिखाई देते हो। और बहुत बार तो आपको ऐसा सपना भी आएगा कि जैसे सपने में वो शक्ति खुद आपके शरीर पर आ रही है। तो इस तरह का संकेत भी आपको बताएगा कि शक्तियां आपके शरीर में आना चाहती हैं। पूजा में आपको बहुत ही ज़्यादा आनंद आने लगता है, पूजा की तरफ आप आकर्षित होने लगते हो, उस devi devta के विचारों में आप खोने लगते हो। और जब भी आप उस शक्ति का कोई भजन सुनते हैं या उस शक्ति का कोई सॉन्ग सुनते हैं, कीर्तन में जाते हैं, तो आपके मन में इस तरह के ही विचार चलने शुरू हो जाएंगे, आपका झूमने का मन करने लगेगा।
और एक बात और, जब भी आप पूजा पाठ करेंगे तो आपके शरीर में वाइब्रेशंस होना शुरू हो जाती हैं, यानी आपका शरीर में कंपन होना शुरू हो जाएगी। कभी आपके हाथों में कंपन होना, तो कभी आपके सर में कंपन होना, तो कभी पाँव में कंपन होना, इस तरह से आपके पूरे शरीर में कंपन होना शुरू हो जाती है जब कोई शक्ति आपके शरीर में प्रवेश करना चाह रही हो। और पूजा करते करते अचानक ही आपके शरीर में झटके पड़ना भी शुरू हो जाते हैं। यह बात भी बिल्कुल सत्य है। आप पूजा कर रहे हैं, अचानक ही आपके शरीर में झटके पड़ेंगे और वह झटके इतनी जोर से पड़ते हैं कि जैसे आपके शरीर में बिजली का करंट लगा हो, आपको पता भी नहीं चलेगा, अचानक ही शरीर में झटके पड़ना शुरू हो जाते हैं। शुरुआत में यह हल्के होते हैं, लेकिन जैसे जैसे आपका पूजा पर बैठने का समय बढ़ता है यह भी और ज़्यादा तेज होने लगते हैं और आपके सांसों की गति बड़ी तेज़ी से चलने लगती है, सांस बहुत तेज़ी से चलने लगते हैं, सांसों की आवाज़ें भी आपके कानों में गूंजने लगती हैं, आपके दिल की धड़कन बढ़ना शुरू हो जाती है पूजा पर बैठते ही। तो इस तरह के संकेत अगर आपको पूजा पर मिल रहे हैं तो सीधी सी बात है कि कोई ना कोई शक्ति ज़रूर है जो आपके शरीर में प्रवेश करना चाह रही है। एक बात और कि जब आप पूजा पाठ करोगे तो आपको कुछ आवाज़ें भी सुनाई दे सकती हैं, जैसे ओम की ध्वनि सुनाई देना, या फिर पूजा करते करते आप जिस भी शक्ति का कोई नंबर जपते हो, नाम जप करते हो, मंत्रा जपते हो, तो आपको इस तरह से वो ही मंत्रा आपके कानों में गूंजना शुरू हो जा सकता है। आपको कोई बीज शब्द सुनाई दे सकता है, कोई बीज मंत्रा सुनाई दे सकता है। इस तरह से बहुत सी ऐसी चीज़ें आपके साथ में होंगी। आपको ऐसा लगेगा कि जैसे कोई अचानक ही आपके कानों में आके चिल्लाया है, यह भी आपके साथ हो सकता है। और बहुत बार तो आपका नाम लेकर ही आपको आवाज़ें आएंगी, जैसे आप दीपक जला रहे हैं, आपको अचानक ऐसा लगेगा कि कोई आपको बाहर बुला रहा है। तो इस तरह के अनुभव भी आपके साथ में हो सकते हैं। और कुछ कुछ बातें भविष्य में जो आपके साथ में होने वाली हैं वह आपको कभी सपने के माध्यम से दिखाई देंगी, तो कभी आपको पूजा के समय इतनी भयानक आवाज़ सुनाई दे सकती है कि आपके शरीर के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। बिल्कुल पूजा के समय पर आपके रोंगटे खड़े होना शुरू हो जाते हैं, आप भयभीत भी हो सकते हो। तो इस तरह के संकेत भी आपको यह बताते हैं कि आपके शरीर में शक्तियां प्रवेश करना चाह रही हैं। और आप लोगों की सुबह नींद टूटना अपने आप ही शुरू हो जाती है जब ब्रह्म मुहूर्त का समय पड़ता है, यानी सुबह 3 से 5 के बीच आपकी नींद अपने आप ही खुलना शुरू हो जाती है। आपको बहुत बार ऐसा लगेगा कि जैसे किसी ने आपको आवाज़ लगाकर उठाया है या किसी ना किसी बहाने से आपकी नींद अपने आप ही ब्रह्म मुहूर्त के समय पर खुलना शुरू हो सकती है। और पूजा पर बैठे बैठे अचानक ही आपको नींद आने लगती है। बिल्कुल, आप जब आप पूजा में होते हैं तो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे आप सो गए थे या फिर आपको अचानक ही नींद आ गई थी। ऐसा बहुत बार होता है। और जब वह नींद का झोंका आपको लगता है तो उसी स्थिति में कई बार देव दर्शन भी आपको हो सकते हैं, शक्तियां आपको ध्यान में अचानक ही दिखाई दे जाती हैं। तो इस तरह के संकेत भी आपको बताते हैं कि कोई ना कोई शक्ति है जो आपके शरीर में प्रवेश करना चाह रही है। अगर इस तरह के अनुभव आपको हो रहे हैं लेकिन उसके बावजूद भी शक्ति खुलकर नहीं आ रही, वो आपसे बात नहीं कर रही, वो वचन नहीं कर रही है, अगर बात कर रही है तो आपकी बातें झूठी पड़ रही हैं या फिर वह शक्ति आपसे बात ही नहीं कर रही, वह पूर्ण रूप से खुलकर नहीं आ रही, आपके शरीर में परेशानियां लग चुकी हैं, बीमारियां लग चुकी हैं, घर में दिक्कत समस्याएं हो चुकी हैं, तो आप हमसे बात कर सकते हैं। बात करने के लिए व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर दिया हुआ है, आपको केवल मैसेज करना है, आपकी जो भी समस्या है आपको तुरंत बता दी जाएगी, साथ में समस्या का समाधान भी आपको तुरंत बताया जाएगा।